Hello friends, welcome to my YouTube channel. स्वागत है आपका मेरी एक न्यू वीडियो में, जिसमें कि हम बात करने वाले हैं CSIR-Institute of Microbial Technology की तरफ से निकाली गई रिक्रूटमेंट के बारे में। CSIR-Institute of Microbial Technology की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिस निकाला गया है इंजीनियर की एंड अदर पोस्ट के लिए। तो यहाँ पर कितनी वैकेंसीज रहने वाली हैं, सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे क्या रहेगा, एलिजिबिलिटी यहाँ पे क्या रहेगी, कब से कब तक यहाँ पे आवेदन चलने वाले हैं, पूरी डिटेल में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंच सके। तो बिना आपका टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को शुरू। बात करें यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये CSIR-Institute of Microbial Technology की तरफ से निकाला गया ऑफिशियल नोटिस है, जिसका कि एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको यहाँ पे दिए गए हैं, जो कि आपकी recruitment of group second and group third की टेक्निकल स्टाफ की पोस्ट के लिए निकाला गया है। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको यहाँ पे दी गई है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जहाँ पर जाकर आप जो वो उनका एडवर्टाइजमेंट नंबर डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से वेरीफाई भी कर सकते हैं। बात करें यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन की, तो आपकी 1/6/2021 से स्टार्ट हो जाएगी एंड क्लोजिंग डेट जो रहेगी वो आपकी 15/7/2021 रहेगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपकी ऑनलाइन एप्लीकेशन की लास्ट डेट है वो आपकी 15/7/2021 है, तो डेट आप यहाँ पे ध्यान रखें। उसके अलावा यहाँ पे बात करें ग्रुप थर्ड पोस्ट की, तो यहाँ पे जो आपकी पोस्ट रहने वाली है, पोस्ट कोड आपको यहाँ पे दिए गए हैं। टेक्निकल असिस्टेंट की यहाँ पे पोस्ट रहने वाली हैं, जिसमें कि आपकी टोटल 3 पोस्ट दी गई हैं। कैटेगरी वाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो आपको पे मैट्रिक्स यहाँ पे एंड पे लेवल दिया जाएगा वो आपका 35,400 से लेके 1,12,400 तक आपको दिया जाएगा। पे लेवल आपका 6 रहेगा। अप्रॉक्सीमेट आपको जो यहाँ पे सैलरी रहेगी वो आपकी उनचास हज़ार एक सौ अठासी से यहाँ पे रहेगी। अपर एज की बात करें यहाँ पे तो आपकी 28 ईयर्स यहाँ पे अपर एज दी गई है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे आपके पास फर्स्ट क्लास बीएससी साइंस होनी चाहिए, 1 ईयर का आपके पास यहाँ पे full time professional qualification experience आपको होना चाहिए माइक्रोबायोलॉजी में, केमिस्ट्री में, industrial chemistry, biochemistry, biotechnology, MLT या केमिकल साइंस में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। लेबोरेटरी वर्क का आपके यहाँ पे जो वो जॉब स्पेसिफिकेशन आपको यहाँ पे दिया जाएगा, की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो आपकी रहने वाली है। बात करें यहाँ पे पोस्ट कोड सेकंड की, जिसमें टेक्निकल असिस्टेंट की 2 पोस्ट दी गई हैं। इसमें आपको पे स्केल सेम रहेगा। उसके अलावा यहाँ पर आपकी 28 जो वो यहाँ पे अपर एज दी गई है। इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशन रहने वाली है वो फर्स्ट क्लास डिप्लोमा आपका होना चाहिए बायोकेमिकल का, इंजीनियरिंग का, एंड यहाँ पे टेक्नोलॉजी ऑफ थ्री इयर्स का आपके पास फुल टाइम जो है वो duration at least two years full time आपका जो है वो टाइम ड्यूरेशन इनका lateral admission in diploma course का आपके पास यहाँ पे होना चाहिए। टू इयर्स का एक्सपीरियंस भी आपके पास यहाँ पे मांगा गया है relevant field and relevant area में। लेबोरेटरी वर्क आपका यहाँ पे रहने वाला है। बात करें यहाँ पे पोस्ट कोड थर्ड की, जिसमें कि आपकी पैंतीस चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक आपको सैलरी दी जाएगी। सैलरी यहाँ पे सेम दी गई है, अपर एज भी यहाँ पे सेम दी गई है। यहाँ पे जो आपकी क्वालिफिकेशन मांगी गई है फर्स्ट क्लास डिप्लोमा आपका मांगा गया है इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में। एंड यहाँ पे total sorry technology of at least यहाँ पे थ्री इयर्स का फुल टाइम आपका ड्यूरेशन यहाँ पे कोर्स होना चाहिए। At least two years full time duration in case of lateral admission में आपने किया है डिप्लोमा कोर्स में तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। टू इयर्स का यहाँ पे आपके पास क्वालिफिकेशन का एक्सपीरियंस मांगा गया है, जो भी आपका रेलिवेंट एरिया से या रेलिवेंट फील्ड से आपका एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग एंड यहाँ पे इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग आपका यहाँ पे फील्ड रहने वाला है। बात करें पोस्ट कोड फोर की, जिसमें आपकी सैलरी सेम रहेगी। जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए पोस्ट रहने वाली है। एक पोस्ट यहाँ पे दी गई है, एज आपकी सेम रहेगी। फर्स्ट क्लास डिप्लोमा आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में होना चाहिए थ्री इयर्स का फुल टाइम ड्यूरेशन में। एटलीस्ट टू इयर्स आपने फुल टाइम ड्यूरेशन में किया होना चाहिए अगर आपने लेटरल एंट्री यहाँ पे ली है तो। टू इयर्स का आपके पास यहाँ पे रेलिवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए फील्ड में या एरिया में। उसके बाद आपका इंजीनियरिंग सर्विस रिलेटेड वर्क आपका यहाँ पे रहेगा। उसके अलावा बात करें यहाँ पे ग्रुप सेकंड पोस्ट की, जिसमें आपकी पोस्ट कोड फाइव दिए गए हैं। टेक्नीशियन की यहाँ पे पोस्ट रहने वाली है। Refrigerator and air conditioning mechanic की यहाँ पे पोस्ट दी गई है। एक यहाँ पे पोस्ट रहने वाली है। पे स्केल जो आपको यहाँ पे दिए जाएगा उन्नीस नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ तक आपको दिया जाएगा। अप्रॉक्सीमेट सैलरी आपको यहाँ पे सत्ताईस पाँच सौ बीस दी जाएगी। अपर एज यहाँ पे जो दी गई है वो आपकी यहाँ पे ट्वेंटी एट ईयर्स दी गई है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो यहाँ पर आपकी मांगी गई है वो आपकी सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। यहाँ पे टेंथ टेंथ स्टैंडर्ड तक आपने यहाँ पे साइंस सब्जेक्ट में की होनी चाहिए मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में। उसके अलावा आईटीआई सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए रेलिवेंट ट्रेड में एंड टू इयर्स का फुल टाइम एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए यहाँ पर अप्रेंटिस ट्रेनिंग का from a recognise institution and AC mechanic refrigerator trade का। उसके बाद वन ईयर्स की अप्रेंटिसशिप आपने की होनी चाहिए रेफ्रिजरेटर एंड एयर कंडीशन की मैकेनिक ट्रेड our one years का एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए operation maintenance of central AC plant का। जॉब रोल जो आपका रहेगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके अलावा बात करें यहाँ पे पोस्ट कोड सिक्स की, जिसमें आपका टेक्नीशियन की पोस्ट मांगी गई है information technology and electronic system maintenance की एक पोस्ट यहाँ पे दी गई है। सैलरी यहाँ पे सेम रहेगी। क्वालिफिकेशन आपकी यहाँ पे एसएससी एंड टेंथ स्टैंडर्ड आपकी मांगी है साइंस सब्जेक्ट के साथ में भी फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क के साथ में। आईटीआई आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए नेशनल, उसके अलावा स्टेट ट्रेड आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, two years full time apprentice course आपके पास आपने किया होना चाहिए। प्रोफिशिएंसी जो दी जाएगी आपकी रिस्पेक्टिव ट्रेड को दी जाएगी, जो आपकी ability to read electronic circuit and proficiency in lateral Computer language and operating system में आपने की है। नॉलेज अबाउट आपको मेंटेनेंस एंड सीसीटीवी सिस्टम का होना चाहिए। जो यहाँ पे जॉब रोल रहेगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। पोस्ट कोड सेवन की बात करें जिसमें टेक्नीशियन मेडिकल लेबोरेटरी की पोस्ट रहने वाली है, नौ इसमें पोस्ट रहेंगी। कैटेगरी वाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं। सैलरी आपको सेम दी जाएगी एंड यहाँ पर भी आपकी एसएससी टेंथ स्टैंडर्ड तक आप यहाँ पे पास होने चाहिए विद साइंस सब्जेक्ट में 55 परसेंट मार्क्स के साथ में। आईटीआई सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। टू इयर्स का फुल टाइम आपने एक्सपीरियंस आप पे किया होना चाहिए, अप्रेंटिस ट्रेनिंग आपने की होनी चाहिए, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन ट्रेड में। उसके अलावा बात करें यहाँ पे लेबोरेटरी वर्क आपका यहाँ पे रहेगा। बात करें पोस्ट कोड एट की जिसमें इलेक्ट्रीशियन की एक पोस्ट दी गई है। एंड बात करें यहाँ पर जो आपका पे स्केल रहेगा वो आपका सेम रहेगा। सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट यहाँ पे क्वालिफिकेशन मांगी गई है। टेंथ स्टैंडर्ड आपने साइंस में पास की होनी चाहिए विद 55 परसेंट मार्क्स के साथ में। आईटीआई सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए इलेक्ट्रिशियन ट्रेड का। वन ईयर की अप्रेंटिसशिप आपने की होनी चाहिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड की। अगर वन ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस है एचटी में तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बात करें यहाँ पे जॉब रोल की तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके अलावा पोस्ट कोड नाइन जो आपको दिया गया है, फीटर की पोस्ट दी गई है, एक इसमें पोस्ट रहने वाली है। पे स्केल सेम रहेगा, एज सेम रहेगी। सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट आप पास होने चाहिए। यहाँ पे 55 परसेंट मार्क्स के साथ में साइंस आपने पास की होनी चाहिए। आईटीआई आपका सर्टिफिकेट इन फीटर में होना चाहिए। वन ईयर्स का एक्सपीरियंस आपके पास है या वन ईयर्स का अप्रेंटिस फीटर का ट्रेड का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जॉब रोल आपको यहाँ पे दिए गए हैं। पोस्ट कोड टेन की बात करें, इसमें टेक्नीशियन की आपकी मैकेनिक कम ऑपरेटर की इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन सिस्टम की एक पोस्ट दी गई है। सैलरी सेम दी जाएगी, एज लिमिट सेम रहने वाली है। टेंथ स्टैंडर्ड आप पास होने चाहिए साइंस सब्जेक्ट के साथ में 55 परसेंट मार्क्स के साथ में। आईटीआई आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, आईटीआई का national state trade certificate true two years का फुल टाइम एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए। अप्रेंटिस ट्रेनिंग आपने की है mechanic cum operator electronic communication system trade में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा जॉब रोल जो आपका रहेगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं एंड जो आपका यहाँ पर दिया गया है वो आप यहाँ पर इसको पढ़ सकते हैं। बात करें यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, तो फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर फॉर्म को अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको ऑफिशियल वेबसाइट दी गई है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। लास्ट डेट इसकी पंद्रह सात दो हज़ार इक्कीस है। जो आपकी यहाँ पे फ़ीस लगने वाली है वो आपकी नॉन रिफंडेबल फ़ीस रहेगी। ऑनलाइन फ़ीस जो रहेगी आपकी वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ रहेगी for the general OBC candidate के लिए। एंड उसके अलावा जो आपकी application not be occupied with the prescribed fees for the other category के लिए आपकी यहाँ पे कोई भी फ़ीस नहीं लगेगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपकी फ़ीस लगने वाली है वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ रहेगी जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट के लिए। उसके अलावा यहाँ पर बात करें तो यहाँ पे लास्ट डेट मैंने आपको बता दी है, जनरल कंडीशंस आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं एंड जो आपका यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया जाएगा वो आप यहाँ पे इस पैराग्राफ को पढ़ सकते हैं। इसका पीडीएफ का लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं एंड वहाँ से आप पूरा पढ़ सकते हैं। बात करें आपके डॉक्यूमेंट जो आपको अपलोड करने पड़ेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं coloured photograph, signature, application, certificate, support, जो भी आपकी मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपसे मांगी गई होगी। सिलेक्शन प्रोसीजर जो यहाँ पे आपका रहने वाला है वो आपका थ्री पेपर्स यहाँ पे होंगे, paper one, paper two and paper three. Paper two and paper three जो भी होंगे वो आपके evaluated only for those candidate who square the minimum threshold mark to be determined by the selection committee in the paper one. जो आपकी मेरिट लिस्ट उसके बाद आपकी बनाई जाएगी वो prepared only the basis of the marks obtain by the candidate paper two and paper three में जो आपने मार्क्स ऑब्टेन किए होंगे उसके बेस पर आपकी यहाँ पे सिलेक्शन की जाएगी और उसके बेस पर ही आपकी मेरिट लिस्ट यहाँ पे बनेगी। जो आपको सिलेबस मिलेगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको सिलेबस दिया जाएगा। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आप इनका सिलेबस भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.